ती ट्वेंटी वर्ल्ल कप में सुर्यकुमार यादों से बहुत उम्मीदे हैं सुर्यकुमार यादों ने साउथ अफरीका के खिलाब शांदार प्रदर्शन किया सुर्यकुमार यादों को एवी डिविलियर्स के बाद किरकेट का नया मिस्टर 360 कहा जा रहा है इस धाकर बल्लेबाज को आज की तारीख में दुनिया के सबसे बहतरीन T20 बल्लेबाजों में शुमार किया जाता है साउथ अफरीका के खिलाब जब सभी भारती बल्लेबाज धारशाई हो गये तो सुर्यकुमार यादों ने एक छोर से भारत की पारी को संभाले रखा और 40 गेंदों पर 6 चौके और 3 चको की मदद से 60 रनों की पारी खेली सुर्यकेस पारी के बदावला थी भारत साउथ अफरीका के सामने 9 विकेट पर 133 रन का सम्मान जनक स्कोर बना पाया सुर्यकेस शांदार पारी के बाद पुर्व भारती ओपनर गौतम गंभीर ने उनकी पारी पर एक बड़ा बयान दे दिया है गंभीर ने दावा करते हुए कहा कि सुर्यकुमार यादो की अपारी किसी भी भारती बल्लेबास द्वारा अब तक की खेली गई सबसे बेस्ट पारी है उन्होंने इसके साथ तर्ग दिया है कि सुर्यक वेहद मुश्किल परिस्थितियों में आकर यापारी खेली वही गंभीर के इस बयान के बाद विराट कोहली की वह पारी फीकी पड़ गई जो की उन्होंने पाकिस्तान के खलाब खेली थी कोहली ने भी कुछ ऐसी ही परिस्थितियों में आकर बिरासी रणों की नबाद पारी खेली थी और टीम इंडिया को मैच जिताया थी उसके बाद हर कोई कोहली की उस पारी को T20 किरकिट की सबसे बेस्ट पारी बताने लगा लेकिन गंभीर को ऐसा नहीं लगता गंभीर के इस बयान के बाद कोहली के फैंस ने उन्हें लतारना शुरू कर दिया है फैंस ने पूछा कि आखिरकार गंभीर को रन मशीन कोहली से इतनी जलन क्यों है सोशल मीडिया पर फैन्स गंभीर को लेकर कई तरह की मीम्स बना रहे हैं एक यूजर ने बॉलिवुड फिल्म वेलकम की एक सीन में नाना पाटिकर के तस्वीर शियर करते हुए लिखा जलता है मजनू एक यूजर ने गंभीर की तस्वीर शेर करते हुए लिखा शेम ओन यू अनिकेट जैसवाल नाम की यूजर ने लिखा गोतम गंभीर ने विराट कोहली को नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ा उनकी कमेंटरी लाजवाब है वो हरिस राउफ के खिलाफ विराट के छक्के के तुलना रबाड़ा के खिलाफ एसकाई के शोड़ से कर रहे हैं भाई इतनी जलन क्यों इतनी असुरक्षा किस लिए कोहली से इतनी प्रॉबलम क्यों तो इस तरह से कोहली के फैंस गौतम गंभीर के इस बयान के बाद गंभीर को जवाब दे रहे हैं वैसे गंभीर के इस बयान को आप कैसे देख रहे हैं क्या आप भी मानते हैं कि सुर्य कुमार दुवारा खेला गया ये पारी विराट कोहली के पारी से भी बेस्ट है कमेंट करके आप अपनी राय हमें जरूर दीजे